हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं doctor Fayeem, welcome to Fayeem blog. साथियों, आज का विषय है बकरी ब्याने के बाद उनका दूध नहीं बढ़ पा रहा है, जिसकी वजह से उनके बच्चे भूखे रह रहे हैं और अगर सही समय पर उनका दूध नहीं बना तो बच्चों की ग्रोथ डाउन हो जाएगी और कीमत भी उनको कम हो जाएगी, जिससे पशुपालक भाइयों का आर्थिक नुकसान भी हो जाएगा। साथियों, ओस्टोवेट प्लस विमराल का हम पूरा रिव्यू करेंगे। ओस्टोवेट एक लीटर की है और इसकी जो कीमत है वो एक सौ पचहत्तर रुपये नई एम आर पी और इसकी मैन्युफैक्चर डेट है सितंबर 2021। और साथियों, इसके जो साथ आता है वो साठ एम एल का जार होता है, जिसका नाम है विमराल। आज मैं सभी भाइयों का कमेंट ये रहता है कि हमें साहब विमराल जो साठ एम एल का जार आता है वो मिलाना चाहिए नहीं मिलाना चाहिए। तो मैं कहता हूँ हंड्रेड परसेंट मिलाना चाहिए, चाहे आप बकरों को दे रहे हैं चाहे बकरियों को दे रहे हैं। इसमें विटामिन्स होते हैं जो ओस्टोवेट की पावर और विटामिन्स बहुत ज़्यादा होते हैं और इसकी पावर बन जाती है। अगर आप इसको नहीं मिलाएंगे तो इसकी जो बेनिफिट है वो बहुत कम देखने को मिलेंगे, तो आप इसको ज़रूर मिलाएं, इससे कोई भी हानि नहीं होगी। साथियों, बकरियां अक्सर ब्याने के बाद पंद्रह से बीस दिन जब उस बकरी ब्याने के ब्याने के टाइम हो जाए तो उस कंडीशन में हमें पंद्रह से बीस दिन के बाद हमें Ostovetcalcium और विटामिन देनी चाहिए। यानी जब भी हम इसको, जब बकरी ब्या जाती है तो ओस्टोवेट और प्लस विमराल को दोनों को ऐड करके हमें दस एम एल पर डे दे देना है, जिससे बकरी का दूध भी बढ़ने लगेगा। और सबसे पहले हम दिखाएंगे कि इसको कैसे हम खोलने के बाद इसको ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। और बकरी का दूध बढ़ाने के बहुत सारे कारण हैं। देखिए, जब भी आप Ostovetcalcium दे रहे हैं और बकरी का दूध नहीं बढ़ रहा है इससे पहले, तो Ostovetcalcium को पिलाने से पहले डिवॉर्मिंग ज़रूर करें। डिवॉर्मिंग से पहले इसको नहीं पिलाना चाहिए, क्योंकि बहुत से कारण होते हैं कि पेट में कीड़ा होने की वजह से जानवर के दूध नहीं बढ़ पाएगा और अच्छा खाना पीना नहीं करेगा और उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। जितना बकरी अच्छा खाएगी और जुगाली भी करेगी तो उसका दूध भी बढ़ेगा जब खाएगी तो। और दूसरी चीज़ यह है कि हमें बकरी को डिवॉर्मिंग के बाद Calcium और लीवर टॉनिक ज़रूर देना है। जैसे बकरी की भूख कम है और वो जुगाली कम करती है, चारा भी कम खाती है, तो उस कंडीशन में हमें सुबह मॉर्निंग में लीवर टॉनिक देना है और इवनिंग में हमें Ostovetcalcium देना है। तो इस तरह से हम हमें रूट बन, रूटीन बनाना है। चाहे आप दिन में भी दे सकते हैं या शाम में भी दे सकते हैं। ओस्टोवेट दोनों का अलग-अलग भी कर सकते हैं, कोई ऐसी चिंता वाली बात नहीं होती है। अभी हम मॉर्निंग में हम अपनी बकरी को ये लीवर टॉनिक दे रहे हैं और इवनिंग में इसको हम Calcium दे देंगे। और एक मेडिसिन और मैं बताऊंगा। अभी मैं अपने बकरों को लीवर टॉनिक पिला रहा हूं, जैसे कि आप देख रहे हैं दस एम एल सब बड़े-बड़े बकरे को मैं लीवर टॉनिक दे रहा हूं, जिसका नाम है बीर बूस्ट। इसके ऊपर मैं लीवर टॉनिक पर ऊपर वीडियो भी बना चुका हूं, वो आई बटन में आपको दे दूंगा। तो साथियों, दूध बढ़ाने के लिए हमें विमराल और प्लस ओस्टोवेट ये लगभग मिलाने पिलाने के बाद पंद्रह से बीस दिन आप लगातार कंटिन्यू पिलाएं। अगर पेशाब कम है तो उसको पेशाब बढ़ाने के लिए और दूध बढ़ाने के लिए दोनों पॉइंटों पर काम करेगी वो सिरप, जिसको मैं आई बटन में दे दूंगा, जिसका नाम है वाइटामैच। ये भी हंड्रेड परसेंट बकरी का दूध बढ़ाती है। अब दूसरी चीज़ आते हैं बकरों की डाइट, यानी जो बकरी ब्याने के बाद लीवर टॉनिक भी दे रहे हैं, Calcium भी आप दे रहे हैं, उसका दूध नहीं बढ़ रहा है, तो एक मेन कारण होता है साथियों, अच्छी आप डाइट भी ज़रूर दें, उसको प्रोटीन युक्त चारा भी यानी दाना भी दें। दाने में जैसे चने इस टाइम दे रहा हूँ मैं, जौ भी दे रहा हूँ, और प्लस एक दलिया मैं आपको बता रहा हूँ जो काफ़ी पौष्टिक हो जाएगा। तो साथियों 100 ग्राम आपको गेहूं का दलिया लेना है और 100 ग्राम चने का दलिया और 100 ग्राम बाजरा, ये तीनों मिक्स करके आपने डेढ़ से दो किलो पानी में इसको अच्छी तरह पका लेना है और 100 ग्राम आपने इसमें गुड़ घेर लेना है। और जब ये अच्छी तरह पक जाए तो बकरी को सुबह शाम आप इसको दे सकते हैं और लगातार आप इसको अच्छी तरह एक या दो हफ्ते या तीन हफ्ते आप देंगे तो मैं कहता हूँ इंशाअल्लाह बकरी का दूध ज़रूर बढ़ेगा। और ध्यान ये रखें कि बकरी ये सब काम करने से पहले बकरी की डिवॉर्मिंग अवश्य करें। डिवॉर्मिंग के बाद ये सब चीज़ें आप अपनाएं, अप्लाई करें। और डिवॉर्मिंग की वीडियो आप देखना चाहते हैं, प्रेग्नेंट गोट है या अन अनप्रेग्नेंट प्रेग्नेंट है, तो उसकी मैं वीडियो आई बटन में दे दूंगा डिवॉर्मिंग की। तो साथियों इसी तरह बकरी का आपका दूध बढ़ जाएगा। जो मैंने ये तीन दो, एक तो ऑस्टोवेट बताया है और एक वाइटामैच, इन दोनों की मैं पूरे डिटेल में मैंने आपको बता दिया है। तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद, शुक्रिया, आदाब, अस्सलाम वालेकुम।